नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, नहाने के पानी में डालिए एक चीज़ तो नहीं रोक सकता कोई भी आपको करोड़पति बनने से। निरोगी और खूबसूरत काया के लिए आवश्यक है प्रतिदिन स्नान करना। स्नान करते समय यदि कुछ बातों को जहन में रखा जाए तो निरोगी और खूबसूरत काया के साथ साथ बहुत से शुभ फलों की प्राप्ति भी की जा सकती है, जैसे लक्ष्मी कृपा, कुशाग्र बुद्धि और चमकती दमकती हुई त्वचा। सुबह सवेरे सूर्य उदय से पूर्व तारों की छाया में नहाने से अलक्ष्मी, परेशानियों और बुरी शक्तियों से मुक्ति पाई जा सकती है। स्नान करते समय गुरु मंत्र, स्रोत, कीर्तन, भजन या भगवान के नाम का जाप करें। ऐसा करने से अक्षय पुण्यों की प्राप्ति होती है। आज के बदलते परिवेश में लोग खा पी कर स्नान करते हैं, जो कि शास्त्रों के अनुरूप नहीं है। स्नान की एक विशेष विधि है। सर्वप्रथम स्नान करते समय सिर पर पानी डालें, बाद में पूरे शरीर पर पानी डालें। इसके पीछे आध्यात्मिक ही नहीं, वैज्ञानिक कारण भी हैं। ऐसे नहाने से सिर और शरीर के ऊपरी भागों की गर्मी पैरों के माध्यम से निकल जाती है। त्वचा की सफाई का काम स्नान ही कराता है। योग और आयुर्वेद में स्नान के प्रकार और फायदे बताए गए हैं। बहुत देर तक और अच्छे से स्नान करने से जहां थकान और तनाव घटता है, वहीं यह मन को प्रसन्न कर स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायी सिद्ध होता है। ज्योतिष के अनुसार प्रतिदिन काले तिल मिलाकर नहाना एक प्राचीन उपाय है, जिसे करने वाले व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है, दरिद्रता उससे कोसों दूर भागती है और स्वास्थ्य लाभ भी मिलता है। प्रातःकाल किया गया स्नान असीम सुख देने वाला माना गया है। रात्रि को सोते वक्त कुछ लोगों के मुंह से निरंतर लार टपकती रहती है, जिससे पूरा शरीर अशुद्ध हो जाता है। ऐसे लोगों को प्रातःकाल उठते ही स्नान कर लेना चाहिए। तो देखा दोस्तों, आप सभी ने, हम आपको आध्यात्मिक के साथ साथ वैज्ञानिक कारणों के साथ जुड़ी हुई ये जानकारी लेकर के आए थे कि सुबह सुबह अगर आप स्नान करते हैं तो आपको कितने फायदे हो सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।